अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. क्या हाल है व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? रमज़ान कैसा गुज़र रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तो रमज़ान बहुत अच्छा गुज़र रहा है। आज हमारे किचन में बन रहा है crispy chicken balls. आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बॉल्स दिख रहा है। जितना दिखने में अच्छा लग रहा है उतने ही टेस्ट में भी अच्छा बना था। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलते हैं अब किचन में और बनाते हैं। हमने एक पैन लिया, उसमें आधा चम्मच ऑयल डाला है। एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने काट लिया है चौकोर कट में, जैसे आमलेट कट काटते हैं वैसा हमने काट लिया है। अब इसको हमें फ्राई करना है, सिर्फ पिंक करना है, इसको बिल्कुल लाल नहीं करना है, पिंक शेड में करना है। तो इसको हम पिंक शेड में कर लेते हैं। अब देख लें थोड़ा सा हल्का सा पिंक शेड में आ गया है। तो अब हम इसमें से आधी से ज़्यादा प्याज निकाल कर साइड में रख देंगे। थोड़ी सी प्याज हमने पैन में बचा ली है, जिसमें हम 250 ग्राम चिकन का कीमा हमने लिया है, इसको हम डाल देंगे। अब कीमे को हमें अच्छी तरह भुनना है। इसमें हम नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने आधा चम्मच डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और कीमा को भुनते भुनते हम इसको थोड़ा चम्मच से दबा दबा कर छोटा छोटा कर लेंगे, जो बड़े टुकड़े दिखेंगे इस तरीके से। Ginger garlic paste डाल देंगे एक चम्मच, और एक चम्मच हरी मिर्च पेस्ट ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर छोटे चम्मच से हमने लिया है। Garm masala powder आधा चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसको मसाले को अच्छी तरह से हम भून लेंगे ताकि कोई स्मेल ना रहे। इसको थोड़ा स्पाइसी बनाना है, इसलिए हमने हरी मिर्च लाल मिर्च दोनों का यूज़ किया है। आप चाहें तो कम तीखा खाते हैं तो आप मसाला थोड़ा लाल मिर्च हरी मिर्च थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया, क्योंकि हमारा बिल्कुल रेडी होने को है। और इसको हम चला देंगे। और सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे वो जो हमने प्याज रखी हुई थी निकाल कर साइड में, उसको ऐड कर देंगे और चला देंगे और गैस को बंद करके इसको साइड में रख देंगे। एक बाउल लेते हैं, इसमें डाल देंगे टू टू कप मैदा और एक कप Corn flour ऐड करेंगे। और इसका एक हम बैटर तैयार करेंगे, यानी घोल जैसा तैयार करेंगे, जो ना बहुत पतला हो और ना ही गाढ़ा हो। मैं आपको दिखाऊंगी अभी। इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया है और आधा चम्मच हमने काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। अब इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद पानी ऐड करके इसको चलाते रहें। ये देखें, इसी तरह हमें गोल तैयार करना है। अब Bread लेंगे, Bread को हमने हल्का हल्का पानी लगाकर उसको थोड़ा सा भिगा लिया है और इस तरह से बीच में एक चम्मच कीमा मैंने रखा है, इसका हम बॉल तैयार करेंगे। इसी तरीके से हम सारे बॉल्स तैयार करके रख लेंगे साइड में। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें। देखें हमने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हमें उसे जो हमने बनाया था मैदे का कुल, उसमें हमें डिप करना है। उसके बाद कॉर्नफ्लोर इसके ऊपर लगाना है, उसके बाद फ्राई करना है। तो कॉर्नफ्लोर को इसी तरह हम अच्छे से लगा देंगे। और उधर तेल हमने गरम करने के लिए रख दिया है कढ़ाई में। अब ऑयल गर्म हो चुका है, अब इसमें हम इसको फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इस तरह बनाकर आप फ्रीज़र में एक डब्बे में अच्छे से पैक करके रख सकते हैं दो तीन दिन के लिए, और जब दिल चाहे तब निकाल कर आप फ्राई कर लें। अब देखें ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाता है, क्योंकि इसको मीडियम हाई फ्लेम पर करते हैं तो जल्दी से फ्राई हो जाता है और ऊपर से क्रिस्पी भी हो जाता है।
उतरे नहीं है तो इसलिए ऐसे खड़े रहे।
आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो एक अच्छा सा फीडबैक दें। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। अपने दोस्तों और फैमिली में वीडियो को शेयर किया कीजिए और आपने बनाया तो उसकी पिक मुझे ज़रूर सेंड कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।